Pratikraman का जो अर्थ के संदर्भ में आज हम तीसरा व्रत का करेंगे, अस्तेय Anuvrat. अस्तेय Anuvrat तय्यम अणुभयम थुलाओ अदिन्ना दानाओ वेरमणम। तय्यम अनुव्रत अणुभयम Shravak के बारह व्रतों में <clears throat> ये है तय्यम यानी तीसरा Anuvrat है। ये तीसरा Anuvrat क्या है? थुलाओ, स्थूल रूप से, मोटे रूप से, बाहर बाहर के दृष्टि से। अदिन्ना दानाओ, इसमें दो शब्द है, अदिन्ना आदान, तो अदिन्ना दानाओ वेरमणम, ये तीसरा व्रत क्या है? अदत्ता दान से विरमण, रहित होना, अपने आप को दूर करना। तो अदत्त और आदान, अदत्त यानी बिना दी हुई, दत्त यानी देना, अदत्त यानी बिना दी हुई, आदान यानी ग्रहण करना। अब अदत्त आदान, बिना दी हुई वस्तु को ग्रहण करना, किसके द्वारा बिना दी हुई? जो भी उसका मालिक होता है, किसी भी वस्तु का कोई ना कोई मालिक होता है, तो उसके द्वारा बिना दी दिए गए हम उसको यदि ग्रहण कर रहे हैं तो वो हो जाता है अदत्ता दान। तो उससे मैं अपने आप को रहित कर रहा हूँ। अब जैसे बहुत सारे चीजों का कोई मालिक नहीं है, मान लो बाहर से साधु को कोई पत्थर उठाना है, कोई तिनका उठाना है, उसका तो कोई मालिक नहीं है, वो भी साधु उठा नहीं सकता है, वो इंद्र देवता की आज्ञा से उस चीज को वो उठाएगा। तो बिना दी हुई वस्तु को लेने मात्र से, और भले वो किसी का भी है, भले वो लाइफ पार्टनर का ही वस्तु क्यों ना हो, पर्सनल यदि उसका कोई मालिक है तो बिना पूछे यदि हम उठाते हैं तो ये चोरी का दोष लग जाता है। व्रत अदत्ता दान विरमण तीसरा विख्यात है, स्थूल चोरी त्याग से इसकी सहज शुरुआत है। खात खन कर तोड़ कर दीवार चोरी ना करूं, ग्रंथि भेदन कर पराया धन कभी क्यों मैं हरूं। तोड़ ताला पतित विस्मृत नहीं कोई चीज लो, क्यों किसी <clears throat> क्यों किसी धनवान का धन लूट कर उसको छलूं। दो करण अरु तीन योगों से करूं व्रत पालना, चाहता मैं इस सुरक्षा कवच को संभालना। <clears throat> व्रत अदत्ता दान वीरमण विरमण तीसरा विख्यात है। व्रत व्रत यानी हम अपनी आत्मा के विकास के लिए, आध्यात्मिक उत्थान के लिए जो भी संकल्प आदि लेते हैं, उसको कहेंगे हम व्रत, यानी किसी भी प्रकार का त्याग। क्यों करते हैं? ताकि हमारा आध्यात्मिक विकास हो। तो ये जो आध्यात्मिक विकास के लिए किए गए संकल्पों में अदत्ता दान विरमण, अदत्त का आदान, अदत्त और आदान बिना दी हुई वस्तु को ग्रहण करना विरमण, उससे रहित ये तीसरा विख्यात है। ये तीसरा बारह व्रतों में तीसरा ये प्रसिद्ध है। स्थूल चोरी त्याग से इसकी सहज शुरुआत है। इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? स्थूल चोरी। चोरी आदि जो करते हैं, बड़े रूप में चोरी क्या त्याग, इसी से इसकी शुरुआत होती है। किस किस रूप में चोरी व्यक्ति कर करता है? खात खन कर, गड्ढा खोद करके, खात यानी खाई, गड्ढा खन कर खोदना, गड्ढा को खोद करके पहले धन को लोग गड्ढे में डाल देते थे, ज़मीन खोद करके डालते थे, तोड़ कर दीवार और किसी दीवार को चोर तोड़ करके सेंध लगा करके किसी भी प्रकार से दीवार को तोड़ा, चोरी ना करूँ, मैं इस प्रकार की चोरी नहीं करूँगा। ग्रंथि भेदन कर पराया धन कभी क्यों मैं हरूं। ग्रंथि भेदन, ग्रंथि यानी गांठ, गांठ यानी जैसे कपड़े की पोटली बना दी, उसको गांठ लगा दिया, तो ऐसी पोटली का गांठ का भेदन करके उसको खोल करके तोड़ करके पराया धन कभी क्यों मैं हरूं, है दूसरों का धन, ऐसे धन को मैं क्यों लूँ। तोड़ ताला पतित विस्मृत नहीं कोई चीज लूँ। ताला को तोड़ करके, दूसरी बात पतित, ताला को तो नहीं तोड़ा, हमको मालिक किसका है पता भी नहीं, पतित कोई गिरी हुई वस्तु है, श्रावक को उसको भी नहीं उठाना चाहिए। विस्मृत या कोई आपके पास कोई चीज रख करके भूल गया है, विस्मृत, उसको याद ही नहीं है, नहीं कोई चीज लूँ, चाहे ताला तोड़ना हो, चाहे गिरी हुई वस्तु हो, चाहे किसी के कोई विस्मृत कर चुका है, भूल चुका है, ऐसी कोई चीज भी मैं नहीं लूँगा। क्यों किसी धनवान का धन लूट कर उसको चलूं।
कोई भी धनवान का धन उसको लूट करके क्यों मैं छलना करूं? दो करण और तीन योगों से करूं व्रत पालना। ये सारी चीजों का मुझे दो करण तीन योग, मन वचन काया से न मैं करूंगा और न किसी से करवाऊंगा। तीन योगों से करूं व्रत पालना, दो करण और तीन योगों से इस व्रत का मुझे पालन करूंगा। चाहता मैं इस सुरक्षा कवच को संभालना, और ये एक प्रकार से आत्मा के लिए ये सुरक्षा कवच है। तो इस सुरक्षा कवच को मैं अच्छी तरह से सहेज कर संभाल कर रखना चाहता हूँ। तो वापस ध्यान दे देंगे। संयम अणुभयम थुलाओ अदिन्ना दानाओ वेरमणम। व्रत दत्ता दान विरमण तीसरा विख्यात है। स्थूल चोरी त्याग से इसकी सहज शुरुआत है। खात खन कर तोड़ कर दीवार चोरी ना करूं। ग्रंथि भेदन कर पराया धन कभी क्यों मैं हरूं। तोड़ ताला पतित विस्मृत नहीं कोई चीज लो। क्यों किसी धनवान का धन लूट कर उसको छलो। दो करण और तीन योगों से करूं व्रत पालना। चाहता मैं इस सुरक्षा कवच को संभालना। अब इसके पांच अतिचार कहाँ कहाँ दोष लगता है। ली चुराई वस्तु या सहयोग चोरों को दिया, जा विरोधी राज्य में लंघन व्यवस्था का किया। तोल अथवा माप में की हो कमी बेसी अगर, लोभ बस पकड़ी कभी बेमेल मिश्रण की डगर। जो मैं देवस्य यार को तस्मिच्छामि दुक्कड़म। ली चुराई वस्तु, कोई दूसरा व्यक्ति चुरा करके लाया है, ली चुराई वस्तु हमको पता है और हमने उससे ले लिया या खरीद लिया, जो भी किया, तो चुराई हुई वस्तु को लेना या सहयोग चोरों को दिया, पता है ये चोर है, उसको किसी प्रकार का मोटिवेशन करना, मोटिवेट करना, किसी प्रकार का हेल्प करना, ये सारा की सारा Achaurya Anuvrat का दोष के अंतर्गत आ जाता है। जहाँ विरोधी राज्य में लंघन व्यवस्था का किया, और हर कंट्री अपनी एक प्रोटोकॉल बनाता है, तो हम ऑपोजिट जो भी कंट्री है, ऑपोजिट राज्य में जा करके, विरोधी राज्य में जा करके हम अपने प्रोटोकॉल को तोड़ते हैं। जो भी व्यवस्था है, प्रिंसिपल है, उसको हमने तोड़ा। तोल अथवा माप में की हो कमी बेसी अगर, तोल में अथवा माप में हम किसी चीज को बेच रहे हैं अथवा माप में उसको माप तोल में जो भी, जैसे कपड़ा बेच रहे हैं तो एक मीटर को थोड़ा सा कम करके देना, या कोई चीज को माप रहे हैं एक केजी में उसमें कम बेसी कर देना, तो उसमें किसी भी प्रकार की मैंने कमी बेसी की है। लोभवश पकड़ी कभी बेमेल मिश्रण की डगर, लालचवश यदि मैंने किसी चीज को मिश्रित करके, लोग कई बार होता है उस जैसे सिमिलर चीज को उसमें मिला देते हैं, सस्ती चीज को महंगे चीज में मिला देते हैं ताकि उसकी क्वांटिटी बढ़ जाए। ऐसा यदि मैंने लोभवश ऐसे रास्ते को पकड़ लिया हो, जो मैं देवस्य यार को तस्मिच्छामि दुक्कड़म, तो इससे दिवस संबंधी मेरा किसी प्रकार का दोष लगा हो मैं उसकी आलोचना करता हूँ। तस्मिच्छामि दुक्कड़म। तो इस प्रकार का आज हमारा ये Achaurya Anuvrat का व्रत हुआ। ओम।